अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले आप नीली यह जो तेरी मान में ना यह से दूर नहीं है खुन है कितनी प्यारी लग रहे है नहीं मेरी खुबसूरत हो यह हमारे खांदानी कंगन है जिस पैसे भी तेरी नजर थी वो तो तुझे मिल गया लेकिन एक चीज कभी मत भूलना यह पैसा तेरी सबसे बड़ी मत बिसमत ही लेकर आए तेरी पैरो की भी पेड़ियां आगे पुक्तर तुझा के अराम कर ठक गई होगी विमी बहु को तेज का कमरा दिखा दो जी भाई साब विमी मैं जाओंगे मेरी बहु है मैं लेकर जाओंगे अब पर वो मुझे बात्रूम हाँ तो में लेकर चलती हूँ ना कहना भीटा घर इतना बड़ा है कि तुम कहीं खोना जाओ इसी बहाने से तुमें घर भी दिखा दूगी बेटा राजया निपुत्तर इसे रसोई भी दिखाने काली से रसोई की पहली रस्म कर दूए कि ये खीर किसी और में नहीं बल्कि हमारी दान चून इन बनाई वाहम वाहम क्या खीर बनाई आपने जीदर जी आज ये नहीं के तब तो से शेहत कैसे ठपकने लगा ड्रामे कर रही है है ही ड्रामे बास एक छूटी सी कप उस रही है उसने एक दिन तेखिया कि वो एक बड़ी से पेड की टहनी भर अपना छोटा सा खोसला बनाएगी उसी पेड की सबसे उची टहनी भर एक बास रहता था छोटी सी कपुत्री जो थी ना वो उची उड़ान भरने के सबने देखते थी लेकिन बास से उचा तो कोई उन ही नहीं सता एक दिन बास ने बड़े बड़े बंक यू खोले और छोटी सी कपुत्री कुत्र दोच देगी कि कपुत्री का तव कोट्रे लगा उसे सहसानी बंदो गही मर्द तुझे पता है उस दिन के बात से वो छोटा सा घुसला आज तक उचार है उसमें कोई नहीं जाता अटन परूज़ कर दो अटन पर तक आज गोचार अच्छा आजी हंजी मैं आज आई विता आगे से लेफ्था वहीं पर आव आवाशू हाँ हाँ पर पर कर दो झाल झाल जी दर्वाजा कैसे बंदो गया? मैडम जी मैडम जी अब बहार है क्या? कितने हैं? बहुत सारे आब आएगा ना मजा अब इस दो कौड़ी की नौकरानी को समझ में आएगा कि राज़ानी धिल्नों से बंगा लेने का क्या नतीजा होता है? पड़ी आएथी मेरे पीटे का कमरा शेय करने के लिए पीड पड़ी इसससा मैं जूचूँ है फुल्याइड आप अब आप है? मैं आप जाती है ना जब माबाप की उम्र कमजोर हो जाती है ना तो अलाद उनकी ताकत बनती है कि मैं मानता हूं कि हालात ने हमारे बीच एक दिवार खड़ी कर दिये लेकिन हम दोनों यह नहीं बूल सकते कि तु मेरा खून है पतर मेरे सारे सपने मेरी सारी उमीदे तुछ से है और सच्वा कि मैंने हमेशा तरी बलाई चाहे है तो अब भी चाहे तो हम इस बीच की दिवार को खत्म कर सकते हैं लेकिन पतर अब तुने जिंदिगी के उस पड़ाओं में कदम रखा है जिसने तुमारे भाप को तो कभी खुशिया नहीं दे लेकिन मैं दिल से दुआ करता हूँ कि तेरी शादी शुदा जिंदिगी हमेशा खुश्यों से भरी रहे उतर बहु एक ऐसी होनी चाहिए जो गर को बांध कर रखे है वो दालचीनी दालचीनी बहुत अच्छी लड़की है उसके कदम तेरी जंदिगी में हमेशा शुब साबित होगै उतर झाम जा मजर कदम तेरी जो हुआ नादी । यह सक और करत अजू से जालचीनी ok